हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, अगर आप पहली बार वर्टिकल बड प्लांटिंग करने जा रहे हैं तो आप इस विधि से ganne ki buvai जो है कैसे करें, क्योंकि इस विधि में जो ganne ki buvai की जाती है वो कोणों में ना करके किसान ज़मीन पे ऐसे ही जो है गन्ने की खड़ी गुल्लियाँ जो हैं लगाई जाती हैं, जिसमें कि आधा जो गन्ने का पोर्शन होता है ज़मीन के अंदर होता है और आधा जो गन्ने का पोर्शन होता है किसान भाइयों वो जब ऐसे ही हवा में बाहर रहता है। अगर आपको सटीक नॉलेज किसान भाइयों इस विधि के बारे में नहीं होगा, यानी लगाने के बारे में संपूर्ण जो है जानकारी नहीं होगी, तो आप इस विधि में किसान फेल हो सकते हैं, क्योंकि सटीक नॉलेज होना इस विधि के लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आप जो है इस विधि से जो है अपने ganne ki buvai यानी कि ऊर्ध्वाधर जो ganne ki buvai होती है वो आप कैसे करें। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हों तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना जो है मत भूलिएगा। किसान भाइयों, वर्टिकल बड प्लांटिंग के लिए जो है इस समय सबसे अच्छा जो है समय चल रहा है, यानी कि जो सितंबर और अक्टूबर का महीना होता है ये वर्टिकल बड प्लांटिंग के लिए सबसे उपयुक्त जो है माना जाता है। कई किसान भाई यहाँ सवाल करते हैं कि क्या हम लोग जो है वर्टिकल बड प्लांटिंग से ganne ki buvai फरवरी या मार्च या अप्रैल में भी कर सकते हैं? तो किसान भाई आप कर सकते हैं, परंतु आपको उतना उत्पादन देखने को नहीं मिलेगा जितना जो है सितंबर और अक्टूबर की बुआई वाला जो है आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि उस समय जो है गन्ने में ब्याज कम आएगा। और यदि आप सितंबर या अक्टूबर में लगा देंगे तो इस समय जो है आप गन्नों की संख्या एक बड से तकरीबन 20 या 15 या किसान भाइयों 16 गन्ने जो हैं औसतन आप जो है एक बड से किसान प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि इस विधि में सबसे जो खास बात यह है कि इसमें जो है ब्यात अन्य सभी तुल जितनी हमारी विधियां हैं उनसे काफ़ी अधिक होता है और गन्ना काफ़ी कम मेहनत में काफ़ी अच्छे से किसान भाई हो जाता है, उसमें लागत भी आपकी बहुत ही कम आती है। तो अब बात करते हैं कि आप इसकी बुआई कैसे करें। तो बुआई करने के लिए आपको जो है अपने खेत की किसान अच्छे से जुताई कर लेनी, तकरीबन 2 से 3 जुताई जो है आप अपने खेत की कर लें। जुताई करने के बारे में करना क्या है कि आपको किसान कूण नहीं खींचना, यानी कि नॉर्मल हम लोग जब ganne ki buvai करते हैं तो उसमें हम लोग जो है कूण खींचते हैं, तो इसमें जो है आपको कूण ना खींच के तकरीबन 4.5 फीट चौड़े जो है आपको बेड बनाने हैं, तकरीबन 15 सेंटीमीटर जो है आप उसकी ऊंचाई रख सकते हैं। और जब आप किसान भाइयों बेड आप जब आप 4.5 फीट चौड़े जब आप बेड बनाएं तो उस पर जो है किसान भाइयों आप जब आप एक बेड बनाएंगे उसके बाद में जब आप दूसरा बेड बनाएंगे तो उसके दोनों बेडों के बीच में एक नाली बनेगी, उसी नाली में जो है आपको किसान पानी लगाना है। जब आप पानी लगाएंगे तो आ, जो पानी की नमी होगी समय वो जो है बेड की तरफ यानी ऊपर की तरफ बढ़ेगी। जहाँ के समय आपकी नमी जो है समाप्त हो वहीं पे जो है आपको वर्टिकल बड प्लांटिंग जो है कर देनी, यानी कि गन्ने की खड़ी जो गुल्ली है वो आपको वहाँ लगा देनी है। यानी कि जो हम लोग को गन्ना जो बोना है वो किसान भाइयों कोणों यानी कि जो हम नाली है उसके बीच में ना बो के उसके जो किनारे हैं किसान एक साइड यानी कि दोनों साइड में आपको बोना नहीं है, एक साइड जो है उसी किनारे में जो है आपको जो है वर्टिकल बड प्लांटिंग कर देनी, यानी कि जो किनारे हैं बेड के वहाँ जो है आपको गन्ने की खड़ी गुल्ली जो है लगा देनी। जैसा कि आप ये पिक्चर में देख पा रहे होंगे, कुछ इस तरह से जो है आपको गन्ने की खड़ी गुल्ली लगानी है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे थोड़ा बहुत हिस्सा जो है ज़मीन के अंदर, यानी कि जहाँ तक गन्ने की आँख होती वहीं तक जो है जो वो ज़मीन के अंदर है, बाकी जो पूरा पोर्शन है गन्ने का वो ऐसे ही हवा में है। और इसीलिए जो है इसमें जो टेम्परेचर है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि सितंबर अक्टूबर में जो है जमाव इस विधि से बहुत ही अच्छा किसान भाइयों आप ले सकते हैं। तो एक इसमें किसान ये तो हुआ बुआई का तरीका। अब बात आती है कि आप जो है बड की कटिंग यानी गन्ने की कटिंग कैसे करें। तो इसके लिए जो है गन्ने की के समय आपको एक एक आँख के टुकड़े काटना है, यानी कि एक सिंगल बड जो है आपको बनानी है, जिसमें कि आपको गन्ने का जो पोर्शन है, जब आप गन्ने की कटिंग करें तो आँख के ऊपर का पोर्शन आपको अधिक रखना है और आँख के जो नीचे का पोर्शन है आपको कम रखना है, जिससे कि गन्ने के अच्छे से वर्टिकल बड प्लांटिंग में बुआई हो सके। यानी कि ऊपर से गन्ने को आपको ज़्यादा रखना है और नीचे आपको कम रखना है। जब आप इस विधि से गन्ने के एक एक आँख के टुकड़े काट लेंगे, उसके बाद में जो है आपको बेड जो है आपने बनाए हैं उनके किनारों पे जो है आपको रोप देना है। अब ये बात आती है इनकी दूरी आप कितनी रखें, तो किस समय जब आप इनको रोपें तो आप जो है एक बड लगाने के बाद में तकरीबन दो फीट का जो है गैप आप इसमें दें, यानी कि पौधे से पौधे की जो जो दूरी है वो आपको दो फीट रखनी है। और जो किसान भाइयों आप बेड आपने बनाए हैं वो आप साढ़े चार फीट चौड़े जो है बेड बनाए, यानी कि लाइन से लाइन का जो गैप हो जाएगा इसमें वो साढ़े चार फीट का होगा। और जो पौधे से पौधे की दूरी रखनी है वो आपको दो फीट रखनी है। इसी हिसाब से आपका एक एकड़ में तकरीबन किसान भाइयों पाँच हज़ार जो है वर्टिकल बड लगेंगे, यानी कि पाँच हज़ार जो पौधे हैं वो आपके एक एकड़ में होंगे। यानी कि अगर आपने किसान भाइयों यहीं से जो है आप इसका उत्पादन का भी जो है कैलकुलेशन पहले ही कर सकते हैं, यानी कि पहले ही आप जो है अनुमान लगा सकते हैं कि आपका गन्ने का उत्पादन कितना आएगा। यहाँ इसका एक ये भी किसान भाइयों जो है इस विधि का एक एडवांटेज है, क्योंकि इसमें आप पहले ही अनु जो है अनुमान लगा सकते हैं। वो कैसे, तो किसान भाइयों जो है इसका अनुमान लगाने के लिए जैसे आप मैंने बताया कि साढ़े चार फीट और दो फीट पे जब आप गन्ने को रोपेंगे तो ये आपके किसान भाइयों तकरीबन पाँच हज़ार जो है वर्टिकल बड लगेंगी। उसमें से अगर किसान में पैंतालीस सौ बड भी आपकी जर्मिनेट होती हैं तो एक बड से तकरीबन दस गन्ने बनते हैं, क्योंकि इस विधि में जो है सबसे किसान भाइयों जो बड़ा इसका एडवांटेज वो है यही है कि इसमें जो है गन्ने की टिलरिंग काफ़ी अधिक होती है, यानी कि गन्ने में जो है ब्यात अन्य सभी विधियों से काफ़ी अधिक होता है। तकरीबन इसमें आपको 10 से 12 गन्ने जो हैं एक बड से देखने को मिलेंगे, कहीं कहीं 20-20 गन्ने भी बनते हैं, परंतु आप अगर हम लोग औसत जानें तो 10 गन्नों की आपकी अगर औसत आती है तो अगर पैंतालीस सौ के सामने आपका बड लगी हैं तो अगर आप 10 से उसको मल्टीप्लाई कर दें तो तकरीबन आपके पैंतालीस हज़ार गन्ने जो हैं एक एकड़ में बनेंगे। यदि एक गन्ने का वज़न एक किलो भी होता है तो आपका साढ़े चार सौ क्विंटल जो उत्पादन है वो एक एकड़ में के समय फिक्स है। यदि किसान भाई आपके गन्ने का वजन डेढ़ से दो किलो का हो गया तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपका जो उत्पादन है गन्ने का वो एक एकड़ में साढ़े आठ सौ से नौ सौ क्विंटल भी किसान भाइयों आ सकता है, क्योंकि इस विधि में पूरा के समय कैलकुलेट है, यानी कि आप पहले ही अनुमान लगा सकते हैं कितना आपका उत्पादन आएगा। वो आपके प्रबंधन पर डिपेंड करता है कि आप जो है कैसा मैनेजमेंट रखते हैं। अब ये बात आती है कि हम लोग इस विधि से गन्ना रोपे क्यों, यानी कि कौन से हमें इसके फ़ायदे देखने को मिलेंगे। तो सबसे बड़ा फ़ायदा उन किसानों के लिए जो सहफसली लेते हैं, क्योंकि इस फस, इस विधि में जो है आप साल भर जो है सहफसली ले सकते हैं, यानी कि कोई भी अगर आपको सब्जी लगानी है या कोई भी आपको सहफसली लेनी है तो आपका जो साढ़े चार फीट का जो किसान बेड है वो आपके लिए फ्री है। आप वहाँ आप जो है कोई भी सब्जी किसान में लगा सकते हैं। और इसके साथ साथ दूसरा इसका एडवांटेज ये मिलता है कि इसमें जो ब्यात है वो काफ़ी अधिक होता है, क्योंकि आपकी जो अन्य किसानी विधियां हैं उनसे काफ़ी अधिक जो है वर्टिकल बड प्लांटिंग में ब्यात होता है। तकरीबन आपको 10 से 12 गन्ने एक बड से मिलते हैं। और तीसरा के समय इसमें यह है कि इसमें आपकी लागत काफ़ी कम हो जाती है, क्योंकि आपको जो भी खाद डालनी है, जो भी किसान आपको पेस्टिसाइड डालने हैं, वो जो है आप पूरे खेत में ना डाल के खाली पौधों पे ही आपको उपयोग करना है। यानी कि जो किसान भाइयों आपकी दवा एक लीटर लगती है वो आपकी दवा जो है दो सौ या तीन सौ ग्राम में ही जो है आपका किसान भाइयों स्प्रे पूरे खेत में हो जाएगी। यानी इस इस हिसाब से जो है आपकी खाद और दवा की भी किसान इस विधि में जो है बचत होती है। इसके साथ साथ आपको जब आप पानी लगाएंगे तो आपको किसान पूरे खेत में पानी ना लगा के खाली जो आपने बीच में नालियाँ बनाई हैं उन्हीं में जब आप पानी लगाएंगे तो आपके खेत में किसान घास काफ़ी कम पनपेगा, क्योंकि जो बीच में जो स्पेस होता है साढ़े चार फीट का वो आपका इसमें ड्राई रहेगा, जिससे कि वहाँ पे घास भी किसान नहीं पनपता है। यानी कि इस विधि में आपको खरपतवार भी जो है किसान अलग से जो है नियंत्रण करने की आवश्यकता नहीं है। अगर खरपतवार होता भी है तो आप जो है बीच में किसान किसी भी अच्छे जो है हर्बिसाइड का उपयोग भी बीच में बेड में कर सकते हैं। और इसके साथ साथ किसान जो है पानी की भी काफ़ी जो है इस विधि में बचत होती है। तो इस हिसाब से काफ़ी बड़े जो हैं इस विधि में किसान फ़ायदे जो है किसानों को देखने को मिलते हैं। परंतु मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप पहले साल इसको अपने यहाँ आजमा रहे हैं तो आप थोड़ी मात्रा में जो है किसान भाइयों इसको लगाएं, तकरीबन एक बीघा या दो बीघा लगा के जो है पहले साल इसको ट्राई करें। अगर आपके क्षेत्र में इसका रिजल्ट अच्छा आ रहा है तो आप इसको अगले साल में बढ़ा सकते हैं, क्योंकि सभी जगह जो है क्लाइमेट कंडीशन अलग-अलग होती हैं। तो आप जो है पहले साल इसको थोड़ा लगा के ट्रायल करिएगा, अगर आपको विधि अच्छी लगे तो अगले साल आप इसको बढ़ा सकते हैं। अब ये बात आती है कि इससे काफ़ी सारे जो है जुड़े सवाल जो है हमारे किसान भाई पूछते हैं, जैसे कि इसमें खाद हम लोग कैसे डालें। तो किसान भाई बुआई के समय आपको इसमें खाद नहीं डालनी है। आप जब आप आखिरी जुताई करें तो आखिरी जुताई में जो है आपको जो भी फर्टिलाइज़र डालने हैं वो डाल सकते हैं। उसके बाद में जो है आप अपने के समय बेड जो है बना सकते हैं। अगर बुआई करने का सही समय जाने तो जो सितंबर और अक्टूबर का समय है सबसे अच्छा जो है वर्टिकल बड प्लांटिंग का है। इसके बाद में अगर बुआई करना चाहें तो आप फरवरी मार्च में कर सकते हैं, परंतु उसका जो उत्पादन है वो इतना नहीं आएगा जितना के समय अक्टूबर और सितंबर की बुआई का आता है। तो ये थी कुछ जानकारी। अगर आपको पसंद आई हो वर्टिकल बड प्लांटिंग के बारे में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। धन्यवाद।